अब हम विद्युत रासायनिक श्रेणी या सक्रियता श्रेणी के बारे में जानेंगे। विद्युत रासायनिक श्रेणी को बनाया गया है, ये भी मानक अवस्थाओं पर ही बनाया गया है कि जितने भी धातुएं हैं उन सब के मानक अवस्था में जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है, इलेक्ट्रोड विभव का मान है, तत्वों के ई ज़ीरो के मान को बढ़ते हुए क्रम के आधार पर जिस श्रेणी में जमाया गया है उसे हम कहते हैं विद्युत रासायनिक श्रेणी, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज या सक्रियता श्रेणी के नाम से भी इसे जाना जाता है। इस श्रेणी को पढ़ने से पहले दो तीन चीज़ को देख लेते हैं। सबसे पहले हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, F two equal to two F minus. तो एफ टू से टू एफ माइनस बना, इसका अर्थ है कि एफ टू दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है। एफ टू दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, इसका अर्थ है कि वह एक अच्छा ऑक्सीकारक है। तो ये एक अच्छा ऑक्सीकारक है, तो इसके लिए जो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल है या मानक अपचयन विभव का मान है वो धनात्मक प्राप्त होगा। दूसरा हम उदाहरण लेते हैं कि H plus है, यानी हाइड्रोजन का हम ले रहे हैं, H plus है, वो जब एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो हाफ एच टू बना। तो यहाँ पर जो इसके लिए एस आर पी है या स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल है वो शून्य प्राप्त होता है। तो तीसरा एग्जाम्पल लेते हैं कि लिथियम प्लस यदि इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो वो लिथियम में परिवर्तित होगा, लेकिन इसके लिए जो एस आर पी का मान है वो ऋणात्मक प्राप्त हुआ, यानी मानक अपचयन विभव का मान इसके लिए ऋणात्मक प्राप्त हुआ। तो इसका अर्थ है कि इसके ऑक्सीडाइज होने की जो प्रवृत्ति है वो बहुत ही कम है, जबकि एफ टू के ऑक्सीडाइज होने की प्रवृत्ति काफ़ी अधिक है। तो उसके लिए एस आर पी वैल्यू या स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल का मान उसके लिए धनात्मक है और लिथियम के लिए एस आर पी का मान ऋणात्मक होता है। क्योंकि एस आर पी का मान ऋणात्मक है, इससे ये समझना है कि इसके ऑक्सीडाइज होने की प्रवृत्ति बहुत ही कम है। तो लिथियम एक अच्छा अपचायक है, उसके लिए एस आर पी का मान निगेटिव होगा, ई ज़ीरो की वैल्यू उसकी निगेटिव होती है, तो वह एक अच्छा अपचायक होता है, उसके रिड्यूस होने की टेंडेंसी ज़्यादा होगी, वो एक अच्छा अपचायक है, ऑक्सीडाइजिंग पावर उसका बहुत ही कम होता है। जिस भी तत्व के लिए हम ई ज़ीरो की वैल्यू पॉजिटिव देखते हैं तो वो एक अच्छा ऑक्सीकारक है, और ई ज़ीरो की वैल्यू जिस तत्व के लिए जितनी ज़्यादा निगेटिव होगी वो उतना अच्छा अपचायक होगा या रिड्यूसिंग एजेंट होता है। विद्युत रासायनिक श्रेणी की कई सारी विशेषताएं हैं, जैसे यदि विद्युत रासायनिक श्रेणी को हम देखते हैं तो ऊपर से नीचे आने पर जो वैल्यू है वो धनात्मक की ओर जाती है।
तो सक्रियता का मान ऊपर से नीचे आने पर कम होता जाता है, इसलिए इसे सक्रियता श्रेणी के नाम से जानते हैं। इसमें जो सक्रियता का क्रम है वो ऊपर से नीचे आने पर कम होता जाता है। आप यहाँ श्रेणी को देखिए तो लिथियम सबसे ऊपर है और जो फ्लोरीन है वो सबसे नीचे है। तो जो लिथियम है वह एक अच्छा अपचायक है और जो फ्लोरीन है उसका जो ई ज़ीरो का मान है वो पॉजिटिव है, तो वो एक अच्छा या प्रबल ऑक्सीकारक की तरह कार्य करता है। जो हाइड्रोजन है उसके लिए वैल्यू शून्य दशमलव शून्य शून्य वोल्ट यहाँ पे ई ज़ीरो की वैल्यू है, तो इसके ऊपर हाइड्रोजन से अधिक क्रियाशील है और हाइड्रोजन के नीचे हाइड्रोजन से कम क्रियाशील तत्व होते हैं। इसके बाद इसकी विशेषताओं में हम देख लेते हैं कि ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा ऋणात्मक होगा उसकी इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति उतनी अधिक होगी, और जिसके लिए ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा धनात्मक होगा उसके इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति उतनी अधिक होगी। जैसे हमने फ्लोरीन का एग्जाम्पल देखा था कि फ्लोरीन के लिए जो एस आर पी की वैल्यू है वो पॉजिटिव है, वो एक अच्छा ऑक्सीकारक होता है। ई ज़ीरो की वैल्यू जितनी अधिक होती है, यानी जितना ज़्यादा धनात्मक मान होता है, तो वहाँ पर वह एक अच्छा ऑक्सीकारक होगा और उस पर रिडक्शन की क्रिया होगी, अपचयन की क्रिया होगी, वह यहाँ पर कैथोड की तरह कार्य करता है। जबकि ई ज़ीरो का मान जिसके लिए जितना ज़्यादा ऋणात्मक होता है वह उतना अच्छा अपचायक होगा, उस पर ऑक्सीकरण की क्रिया होगी और वह एनोड होगा। तो यदि आपको दो इलेक्ट्रोड दिया जाए जिसके लिए ई ज़ीरो की वैल्यू दी गई हो, उसको कंपेयर करना हो, तो आपको सिर्फ ये देखना है कि ई ज़ीरो का मान किसके लिए कम है, किसके लिए ज़्यादा है। ऋण और धन के आधार पर भी देख सकते हैं, या ऋणात्मक मान अधिक है, धनात्मक मान अधिक है, उस आधार पर भी इसको देखते हैं। जैसे यदि हम एग्जाम्पल लें कि ई ज़ीरो का मान जिंक के लिए minus zero point seven six volt है, जबकि कॉपर के लिए शून्य दशमलव तीन चार वोल्ट है, तो एक माइनस है, मतलब वहाँ पर वह एक अच्छा अपचायक होगा जिंक, और कॉपर के लिए जो वैल्यू है वो है ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर, यानी पॉजिटिव वैल्यू है, तो वो यहाँ पर कैथोड की तरह कार्य करेगा और जिंक एनोड की तरह कार्य करेगा, उस पर ऑक्सीकरण होगा और वह एक अच्छा अपचायक होगा, जबकि कॉपर कैथोड की तरह कार्य करेगा, उस पर अपचयन की क्रिया होगी और वह जिंक की तुलना में थोड़ा कम अपचायक होगा, वह ऑक्सीकारक गुण प्रदर्शित करता है। तो यदि दो इलेक्ट्रोड को कंपेयर करने दिया जाए तो ई ज़ीरो के मान के आधार पर हम उसके ऑक्सीकारक प्रवृत्ति और अपचायक प्रवृत्ति को समझ सकते हैं। यहाँ पर हम एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं कि यदि मान लीजिए हाइड्रोजन के ऊपर यदि है कोई धातु और हाइड्रोजन के नीचे यदि है, तो हाइड्रोजन से ऊपर जो होते हैं वे अम्ल से क्रिया करते हैं, अम्ल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं। जैसे यहाँ एक एग्जाम्पल हम लेते हैं कि जो हाइड्रोजन है वो यहाँ पर बीच में है, तो जिंक उससे ऊपर है, जिंक की value minus zero point seven six volt है और हाइड्रोजन के लिए जो वैल्यू है वो देखिए शून्य दशमलव शून्य शून्य है, तो हाइड्रोजन के ऊपर जिंक है, तो यहाँ पर zinc plus H two S O four is equal to Z N S O four plus H two. इस समीकरण को देख के आपको समझना है कि हाइड्रोजन के ऊपर जिंक है, तो जिंक ज़्यादा क्रियाशील है जो H two S O four में से हाइड्रोजन को बाहर निकालती है। इसी रिएक्शन को हम हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के लिए भी लिख सकते हैं कि Zn plus two H C L is equal to Z N C L two plus H two. तो हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करने की क्षमता उसी धातु की होगी जो विद्युत रासायनिक श्रेणी में हाइड्रोजन के ऊपर स्थित है। यहाँ भी हम एक उदाहरण ले लेते हैं, जिंक की छड़ है जिसको कॉपर सल्फेट में डुबाया गया है, तो zinc plus C U S O four is equal to Z N S O four plus C U. तो जिंक अधिक क्रियाशील है, तो कॉपर सल्फेट का जो नीला रंग है वो जैसे ही जिंक की रॉड कुछ देर तक उस पर डुबाकर छोड़ देते हैं तो उसका नीला रंग जो है वो हट जाता है, वो फेड होने लगता है, क्योंकि कॉपर सल्फेट जो है वो यहाँ पर कॉपर जो है उसमें से जिंक से कम क्रियाशील है, तो जिंक कॉपर सल्फेट में से कॉपर को विस्थापित कर देती है, तो उसका स्थान स्वयं ले लेती है, तो जिंक सल्फेट बन गया, तो जो नीला रंग है वो सफ़ेद रंग में परिवर्तित हो जाता है जिंक सल्फेट बनने के कारण। तो निष्कर्ष ये निकलता है कि जिसके लिए ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा निगेटिव होगा वह उतना ही अधिक क्रियाशील होगा। उससे कम क्रियाशील धातु के लवण के विलयन में डुबाया जाएगा तो वह उसमें से उस धातु को विस्थापित करके स्वयं उसका स्थान ले लेती है। तो इस तरह से विद्युत रासायनिक श्रेणी की सहायता से हम ये पहचान भी कर सकते हैं। अगला हम देखते हैं कि किसी भी सेल के ईएमएफ की गणना कैसे कर सकते हैं। यदि हमें एनोड कैथोड की पहचान हो जाए तो हम उस सेल के लिए ई ज़ीरो सेल या ईएमएफ की गणना भी आसानी से कर सकते हैं। तो E zero cell equal to E zero cathode minus E zero anode. यहाँ पर हम डेनियल सेल का ही उदाहरण ले लेते हैं। डेनियल सेल यानी जहाँ पर जिंक को जिंक सल्फेट में डुबाया गया, कॉपर को कॉपर सल्फेट में डुबाया गया। तो यहाँ जो जिंक के लिए वैल्यू है ई ज़ीरो की वैल्यू वो यहाँ पर माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स है। जिंक यहाँ एनोड की तरह कार्य कर रहा है। कॉपर की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर है जो कि कैथोड की तरह कार्य करता है। दोनों मानों को सूत्र में रखते हैं तो प्राप्त होता है ई ज़ीरो का मान वन पॉइंट वन ज़ीरो वोल्ट।
इस तरह से हम किसी भी दूसरे सेल कॉम्बिनेशन का हम ई ज़ीरो सेल ज्ञात कर सकते हैं या ईएमएफ या विद्युत वाहक बल की गणना कर सकती हैं। सेल रिएक्शन की संभाव्यता की कैसे हम गणना कर सकते हैं? यदि E zero cell की गणना करते समय यानी E zero cathode minus E zero anode करके यदि हम दो अर्ध सेलों के लिए सूत्र में मान रखते हैं और E zero cell की गणना करते हैं और यदि वह धनात्मक आता है अर्थात वह सेल रिएक्शन संभव होगा। जैसे उदाहरण हम ले लेते हैं एक कि आयरन है Fe equal to F E two plus plus two electron, तो यहाँ आयरन में ऑक्सीकरण की क्रिया हो रही है, इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा है। आयरन के लिए जो वैल्यू दी हुई है वह है minus zero point four four volt. दूसरा हम देख रहे हैं जहां अपचयन की क्रिया होगी, दूसरा अर्ध सेल जिसमें कि कॉपर है, तो copper two plus plus two electron equal to copper, तो टू इलेक्ट्रॉन प्लस हो रहा है, इसका मतलब वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, अपचयन की क्रिया हो रही है। तो इसके लिए जो वैल्यू दी हुई है वो दी हुई है ई ज़ीरो का मान पॉइंट थ्री थ्री सेवन। तो जब ई ज़ीरो सेल ज्ञात करेंगे तो E zero cell equal to E zero cathode minus E zero anode. तो यहाँ पर जब वैल्यू रखेंगे तो क्या होगा, पॉइंट, चूंकि यहाँ पर जो कॉपर है वो कैथोड की तरह कार्य कर रहा है तो कैथोड की वैल्यू को रखेंगे तो ये पॉइंट थ्री थ्री सेवन माइनस फिर माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर फोर volt. तो सबको जोड़ने पर जो वैल्यू आती है वो plus point seven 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 volt. तो यहाँ जो वैल्यू आई वो धनात्मक आई। इसी तरह से डेनियल सेल का भी उदाहरण हमने देखा, उसके लिए जो वैल्यू थी 1.10 वोल्ट। दोनों ही स्थिति में जो ई ज़ीरो का मान है वो धनात्मक प्राप्त हुआ, अर्थात ऐसा सेल रिएक्शन संभव है जिसके लिए ई ज़ीरो का मान धनात्मक प्राप्त होता है। विद्युत रासायनिक श्रेणी की सहायता से हम ऑक्सीकारक एवं अपचायक की पहचान भी कर सकते हैं। हमने देखा कि कैसे ई ज़ीरो का मान विद्युत रासायनिक श्रेणी में जब ऊपर से नीचे आते हैं तो वो धनात्मक होता जाता है। तो जिसके लिए ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा धनात्मक होगा वह एक अच्छा ऑक्सीकारक होगा, जिसके लिए ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा ऋणात्मक होगा वह एक अच्छा अपचायक होगा, एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होगा। इसी क्रम में हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि जिसके लिए ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा ऋणात्मक होता है, इलेक्ट्रॉन का प्रवाह उस धातु की तरफ होगा जिसके लिए ई ज़ीरो का मान धनात्मक होता है। तो यहाँ पर हम एक उदाहरण ले रहे हैं कि यदि पोटेशियम, जिंक और लेड है तो इसके लिए ई ज़ीरो का मान ऋणात्मक है, और दूसरा हम ले रहे हैं हाइड्रोजन, कॉपर और मरकरी, इसके लिए ई ज़ीरो का मान धनात्मक है। तो इलेक्ट्रॉन का जो प्रवाह है वो जिस तत्व के लिए ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा ऋणात्मक है उधर से उस तरफ होगा जिसके लिए ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा धनात्मक होगा। ऋणात्मक वाले धातु के ई ज़ीरो के मान की तरफ से इलेक्ट्रॉन का प्रवाह उस तरफ होगा जिधर ई ज़ीरो का मान या जिस तरफ ऐसे धातुएं हैं जिसके लिए ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा धनात्मक है। तो यहाँ पर हम सक्रियता श्रेणी के आधार पर इस चीज़ को भी पहचान सकते हैं। अगला हम देखते हैं धातुओं की क्रियाशीलता। धातुओं में देखा गया है कि जिस भी धातु के लिए ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा ऋणात्मक होगा उसकी क्रियाशीलता उतनी ज़्यादा होगी, जबकि अधातुओं के लिए ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा धनात्मक होगा वह उतना ज़्यादा क्रियाशीलता को दर्शाएगा, यानी अधातुओं के केस में। तो यहाँ पर धातुओं की क्रियाशीलता के क्रम को देखिए, ई ज़ीरो के मान के आधार पर ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा ऋणात्मक है उस आधार पर ए जी उससे ज़्यादा क्रियाशील है कॉपर, उससे ज़्यादा टिन, फिर निकिल, आयरन, जिंक और सोडियम। तो यहाँ पर ई ज़ीरो का मान इतना अधिक ऋणात्मक हो रहा है, क्रियाशीलता भी बढ़ रही है। दूसरा हम ले रहे हैं कि अधातुओं के लिए ई ज़ीरो का मान जितना ज़्यादा धनात्मक होगा वह उतना ज़्यादा क्रियाशील होगा। तो यहाँ एफ टू ज़्यादा क्रियाशील है, ज़्यादा अच्छा ऑक्सीकारक होता है, फिर ऑक्सीजन, फिर क्लोरीन, फिर ब्रोमीन और फिर आयोडीन। तो यहाँ पर क्रियाशीलता का क्रम इस प्रकार होगा।
विद्युत वाहक बल और विभवांतर में अंतर। विद्युत वाहक बल यह इलेक्ट्रोडों के मध्य विभवांतर है जब परिपथ में कोई विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है, जबकि विभवांतर यह सेल के दोनों इलेक्ट्रोडों के विभवों का अंतर है जब सेल द्वारा परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित की जा रही हो। ईएमएफ या विद्युत वाहक बल किसी सेल से प्राप्त होने वाला अधिकतम वोल्टेज है और विभवांतर का मान ईएमएफ से हमेशा कम होता है। विद्युत वाहक बल सेल के ईएमएफ द्वारा गणना किया गया कार्य सेल से प्राप्त होने वाला अधिकतम कार्य होता है। सेल के विभवांतर द्वारा गणना किया गया कार्य सेल से प्राप्त अधिकतम कार्य से कम होता है। सेल के ईएमएफ को विभवमापी द्वारा मापा जाता है और विभवांतर किसी भी वोल्ट मीटर द्वारा मापा जाता है।
अब हम विद्युत रासायनिक सेल एवं गिब्स ऊर्जा के बारे में जानेंगे कि विद्युत रासायनिक सेल के साथ गिब्स ऊर्जा का कैसा संबंध है। गिब्स ऊर्जा के बारे में हम जानते हैं अधिकतम उपयोगी कार्य, जिसे कैपिटल जी से दर्शाया जाता है। तो यदि कोई सेल रिएक्शन होता है और वहाँ पर कोई लाभदायक कार्य भी होता है और ये सारी चीज़ें स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर पर होती है, तो यहाँ पर जो मुक्त ऊर्जा में कमी है यानी डेल्टा जी की वैल्यू यदि जितनी ज़्यादा ऋणात्मक होती है वहाँ पर ये माना जाता है कि उतना ही अधिक लाभदायक कार्य हो रहा है।
स्थिर ताप एवं दाब पर जो G का मान है वह G के मान में कमी के बराबर होता है। यहाँ पर जब विद्युत धारा की कोई भी मात्रा सेल के विभवांतर की ओर ली जाई जाती है तो यहाँ विद्युतीय कार्य होता है। ये जो विद्युतीय कार्य है वो विद्युत की मात्रा और विभवांतर के गुणनफल के बराबर होगा। तो सेल का जो ईएमएफ है वह विद्युतीय कार्य के लिए यदि गणना की जाए तो यहाँ पर विद्युतीय कार्य क्या होगा? विद्युतीय कार्य बराबर एन एफ ई, और यहाँ यदि ई का मान, ई यहाँ पर सेल का ईएमएफ है और इसी चीज़ को यदि मानक अवस्था में लिया जाएगा तो सेल का जो विभव है मानक सेल विभव कहलाएगा और उसे हम ई जीरो से दर्शाते हैं। तो विद्युतीय कार्य बराबर गिब्स ऊर्जा में कमी को दर्शाता है। तो विद्युतीय कार्य के लिए हमने निकाला एन एफ ई, एन यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, ई सेल का विभव है और एफ जो है वो फैराडे जिसकी वैल्यू हम ले रहे हैं छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम। यहाँ पर equal to minus delta G, तो माइनस डेल्टा जी यानी मुक्त ऊर्जा में कमी, तो जो विद्युतीय कार्य हुआ है वह मुक्त ऊर्जा में कमी के बराबर है। तो यदि मानक अवस्था में लिया जाएगा तो एन एफ ई को हम लिखेंगे एन एफ ई ज़ीरो, तो डेल्टा जी बराबर एन एफ ई है और ई बराबर यदि ई ज़ीरो है, मानक अवस्था है, तो ये वैल्यू हो जाएगी delta G zero. Delta G भी यहाँ पे ज़ीरो दर्शा रहे हैं, यानी मानक अवस्था में मुक्त ऊर्जा परिवर्तन को बता रहे हैं। तो delta G zero equal to minus N F E zero. तो इस तरह से ये फॉर्मूला हमारे पास आएगा कि मानक मुक्त ऊर्जा में परिवर्तन जो है वह किस प्रकार से विद्युतीय कार्य से संबंधित होता है। तो minus N F E zero. तो यदि किसी प्रश्न में ई ज़ीरो की वैल्यू दी हुई है उस आधार पर हम उस सेल के लिए मुक्त ऊर्जा परिवर्तन की गणना कर सकते हैं। नर्न्स्ट समीकरण, किसी भी विद्युत रासायनिक सेल में जो सेल का विभव है और जो अभिकारक और उत्पाद का सांद्रण है उनके मध्य संबंध को स्थापित करने के लिए नर्न्स्ट द्वारा समीकरण दिया गया। क्योंकि सामान्य अवस्था में हम या 298 केल्विन टेम्परेचर पर 1 मोलर कंसंट्रेशन पर हम आसानी से किसी भी सेल के सेल विभव की गणना कर सकते हैं, लेकिन यदि अभिकारकों उत्पादों के सांद्रता में परिवर्तन होता है, तापमान में परिवर्तन होता है, तो ऐसी स्थिति में हम सेल विभव की गणना कैसे करें, इसके लिए नर्न्स्ट द्वारा समीकरण दिया गया, जिसे हम नर्न्स्ट समीकरण के नाम से जानते हैं। तो नर्न्स्ट समीकरण को पढ़ने से पहले थोड़ा सा हम देखेंगे कि कैसे इस इन्होंने संबंध को स्थापित किया। इसको पहले नर्न्स्ट समीकरण के रूप में हम पढ़ेंगे कि कैसे सेल के साथ जो अभिकारक और उत्पाद की जो सांद्रता है उसका संबंध इन्होंने कैसे स्थापित किया, और उसके बाद हम ईएमएफ की गणना कैसे करते हैं उस चीज़ को सीखेंगे। तो इसके लिए एक छोटा सा डेरिवेशन है। यहाँ पर यदि हम देखें ए A plus B B equal to C C plus D D, यानी यहाँ शो हो रहा है कि ए और बी की क्रिया से सी और डी बना, तो ए और बी यहाँ पर अभिकारक है और सी और डी यहाँ पर उत्पाद है। तो Q बराबर, यदि हम द्रव्य अनुपाती क्रिया का नियम देखें तो इसके लिए ऊपर होता है उत्पादों के मोलर सांद्रता का गुणनफल और नीचे होता है अभिकारकों के मोलर सांद्रताओं का गुणनफल। तो Q बराबर, Q यहाँ पर अभिक्रिया लब्धि को बताता है, तो यहाँ Q बराबर है C, बड़े ब्रैकेट में लिख रहे हैं C को, बड़ा ब्रैकेट यहाँ पर C की सक्रिय मात्रा को यानी C की सांद्रता को दर्शाता है, तो बड़ा ब्रैकेट C, फिर उसके घात में C लिखे जो यहाँ पे सांद्रता को दर्शा रहा है, फिर D बड़े ब्रैकेट में, फिर उसके ऊपर स्मॉल d लिख रहे हैं घात में, बटे में लिख रहे हैं A, A को भी बड़े ब्रैकेट में, B को भी बड़े ब्रैकेट में, और उसके लिए जो भी मोलों की संख्या है उसको घात में के ऊपर हमने लिखा कि A ऊपर स्मॉल a, फिर B उसके ऊपर स्मॉल b। तो इस तरह से Q को हम गणना कर सकते हैं। जो जी ए है, यहाँ पर जी ए, जी ए एक मोल ए के लिए साम्यावस्था पर गिब्स ऊर्जा है। इसी तरह से हम जी बी निकाल सकते हैं, जो एक मोल बी के लिए साम्यावस्था पर गिब्स ऊर्जा है। सी के लिए निकालेंगे जी सी, जो कि एक मोल सी के लिए साम्यावस्था पर गिब्स ऊर्जा को दर्शाता है। यदि जी डी कहा जाए तो एक मोल डी के लिए साम्यावस्था पर गिब्स ऊर्जा को दर्शाता है। गिब्स ऊर्जा अधिकतम उपयोगी कार्य या लाभदायक कार्य के रूप में हमने पिछले पार्ट में देखा। तो यहाँ पर G C equal to G zero C यहाँ पर प्लस आर टी बड़े ब्रैकेट में लॉग सी। तो यहाँ एल एन के रूप में लिया जा रहा है, नेचुरल लॉग, इसलिए एल एन लिख रहे हैं, एल एन बड़े ब्रैकेट में सी। तो पहला जो संबंध हमें प्राप्त हुआ यानी वो है जी सी के लिए, जो कि सी है, उत्पाद में सी है, उसके लिए मुक्त ऊर्जा के लिए मान है G C equal to G zero C plus R T log C. यही संबंध हम सभी के लिए ज्ञात करेंगे कि यदि जी डी है equal to G zero D plus R T log D, सब डी जो है ये भी बड़े ब्रैकेट में है जो कि सांद्रता को व्यक्त करता है। इसके बाद है G A equal to G zero A plus R T log A. B के लिए निकालेंगे तो G B equal to G zero B plus R T यहाँ पर लॉग बी के लिए होगा। तो ये चारों जो आपने इक्वेशन देखा ये जी के साथ या जी ए के साथ जी ज़ीरो ए को बताता है या जी बी के साथ जी ज़ीरो बी के संबंध को बता रहा है। तो इस तरह से हम ये संबंध को देखते हैं। Q equal to क्या देखा हमने, अभिक्रिया लब्धि। तो इसी संबंध को यदि हम मुक्त ऊर्जा परिवर्तन एवं विद्युतीय कार्य के साथ स्थापित करें तो वह हमें प्राप्त होगा डेल्टा जी बराबर delta G zero plus R T log C C into D D upon A A और बी बी। तो ये जो ए ए कह रहे हैं इसका मतलब है कि ए की सांद्रता, बी बी कह रहे हैं मतलब बी की सांद्रता, जितने भी उसके मोल है उसको हमने घात में लगाया है और जो बड़ा ब्रैकेट है वो यहाँ पर इसकी सक्रिय मात्रा को दर्शाता है। अभिक्रिया लब्धि है यानी क्यू है, उसकी वैल्यू हमने देखा कि वहाँ पर जो अभिकारक है वह नीचे की ओर उसकी सांद्रता, जो उत्पाद है उसकी सांद्रता ऊपर है। तो अभिक्रिया लब्धि को हम कह सकते हैं कि उत्पादों के मोलर सांद्रताओं के गुणनफल एवं अभिकारकों के मोलर सांद्रताओं के गुणनफल के अनुपात को कहते हैं। तो यही संबंध हम यहाँ पर फिर से स्थापित कर सकते हैं कि डेल्टा जी बराबर delta G zero plus R T log Q. यहाँ पर लॉग जो है नेचुरल है इसलिए इसे एल एन लिखा जा रहा है। डेल्टा जी की वैल्यू माइनस एन एफ ई होती है क्योंकि मुक्त ऊर्जा और विद्युतीय कार्य में ये संबंध हमने देखा कि delta G minus N F E, और यही चीज़ यदि मानक अवस्था में लिया जाएगा तो delta G zero equal to होगा minus N F E zero plus R T log Q. यदि यहाँ पर इस संबंध को और सरल किया जाए तो ई बराबर E zero minus R T upon N F log Q. तो यहाँ पर नेचुरल लॉग है इसलिए एल एन लिया जा रहा है। यदि यहाँ पर लॉग के आधार में 10 आधार लिया जाएगा तो 2.303 R T upon N F log L O G log 10 base और क्यू लिखा जाएगा। तो ये एक संबंध है नर्न्स्ट समीकरण। इस आधार पर हम किसी भी ऐसे सेल के लिए ई की वैल्यू ज्ञात कर सकते हैं जहाँ पर टेम्परेचर चेंज भी हो सकता है, सांद्रता में परिवर्तन भी हो सकता है। सामान्य अवस्था में तो ई ज़ीरो की वैल्यू हम ज्ञात कर ही सकते हैं, लेकिन सांद्रता में परिवर्तन हो, तापमान में परिवर्तन हो, तो हम नर्न्स्ट समीकरण की सहायता से किसी भी सेल के सेल विभव की गणना कर सकते हैं। रासायनिक सेल के लिए नर्न्स्ट समीकरण को किस प्रकार गणना कर सकते हैं ये सीख लेते हैं। रासायनिक समीकरण में यदि हम यहाँ पर सामान्य एक इलेक्ट्रोड जो अभिक्रिया है वो ले लेते हैं कि यदि एक इलेक्ट्रोड है M, तो उस पर अपचयन की क्रिया हो रही है, मान लेते हैं कि M N plus plus N electron से वह एक धातु में परिवर्तित हुआ एम। क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया तो यहाँ पर हम उसको मान लेते हैं कि अपचयन की क्रिया हो रही है वहाँ पर। तो यहाँ जो नर्न्स्ट इक्वेशन हमने सीखा था पहले, उसी को यहाँ अप्लाई करेंगे कि E M N plus by M, M N plus by M यानी यहाँ पर जो ई है वो यहाँ पर ई पूरे सेल के लिए सेल विभव की गणना, जहाँ पर एम धातु है जो कि उसके सॉल्यूशन में डूबा हुआ है, उसी धातु के सॉल्यूशन में लवण के विलयन में वह डूबा हुआ है। तो ऐसे सेल के लिए हम नर्न्स्ट समीकरण के द्वारा ई की गणना कर रहे हैं। Equal to E zero M N plus by M minus R T upon N F log M ऊपर है मतलब धातु, और नीचे जो एम एन प्लस है उसकी सांद्रता, दोनों को ही बड़े ब्रैकेट में लिया गया है, यानी दोनों की सांद्रता को व्यक्त किया जा रहा है, एक्टिव मास को व्यक्त किया जा रहा है। तो यहाँ जो एम है वो धातु की सांद्रता है, कैपिटल एम, और एम एन प्लस जो है वो धातु आयनों की मोलर सांद्रता है। टी टेम्परेचर, आर गैस स्थिरांक, तो आर की वैल्यू आप सभी जानते हैं कि अलग-अलग होती है अलग-अलग यूनिट्स में, तो यहाँ जो माना गया है वो है आठ दशमलव तीन एक चार जूल प्रति केल्विन प्रति मोल। एन जो है वो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, कितने इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान यहाँ पर हो रहा है वो इलेक्ट्रॉनों की संख्या को दर्शाता है। एफ की वैल्यू है छियानवे हजार पाँच सौ कूलाम। तो इन सभी मानों की आवश्यकता हमें पड़ेगी नर्न्स्ट समीकरण में। अब हम E M N plus by M equal to E zero M N plus by M minus two point three zero three. अब ये जो टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री है वो लॉग दस आधार लेने पर यहाँ मल्टीप्लाई करना है। Two point three zero three R T upon N F log ten M upon M N plus. तो ये जो समीकरण है, ये जो मान दिया गया है, इन सभी मानों को हम एक गणना कर लेते हैं कि मानों को गणना करने पर क्या वैल्यू आएगी। जैसे आर का मान हमने देखा आठ दशमलव तीन एक चार ले रहे हैं, टेम्परेचर यहाँ मान लेते हैं कि दो सौ अंठानवे केल्विन है। तो इन सभी मानों को जब हम गणना करते हैं तो एक वैल्यू प्राप्त होती है शून्य दशमलव शून्य पाँच नौ एक। तो बटा एन, एन जो है वो चेंज होगा, एन इलेक्ट्रॉनों की संख्या वो बदल सकती है, इसलिए एन को हम कोई स्टैंडर्ड नहीं मानेंगे, एन चेंज हो सकता है। तो ये लिखा हमने। तो अब जो सूत्र हमारे पास आया है वो E M N plus by M equal to E zero M N plus by M minus शून्य दशमलव शून्य पाँच नौ एक अपॉन एन लॉग ऊपर M S upon M N plus. ये जो एम एस है वो यहाँ पर धातु है, जिस धातु में क्रिया हो रही है, जिस धातु इलेक्ट्रोड को लिया गया है सॉलिड स्टेट में, और उसका जो सॉल्यूशन है वो एम एन प्लस को शो कर रहा है। तो जो धातु है वो यहाँ पर अपचयित अवस्था हो गई, और जो यहाँ पर विलयन लिया गया है उसी का वो है यहाँ पर उसकी ऑक्सीकृत अवस्था।
तो इस समीकरण को हम अब लिख सकते हैं E M N plus by M equal to E zero M N plus by M minus शून्य दशमलव शून्य पाँच नौ एक बटा एन लॉग ऊपर अपचयित अवस्था और नीचे ऑक्सीकृत अवस्था। इसी को हम यदि प्लस साइन लगाएंगे इस तरफ तो ये हो जाएगा ऊपर ऑक्सीकृत अवस्था और नीचे अपचयित अवस्था। यदि ठोस की सांद्रता, जो भी यहाँ पे लिया जा रहा है इलेक्ट्रोड, उसकी सांद्रता को इकाई मान लें, तो इकाई मानने पर ऊपर हमारे पास एक होगा, तो एक बटा एम एन प्लस के रूप में भी इसको दर्शा सकते हैं। यदि किसी भी इलेक्ट्रोड की सांद्रता को हम इकाई मान लें, इलेक्ट्रोड जो कि यहाँ ठोस अवस्था में है, तो एम एस के स्थिति में जो है एम एस बड़े ब्रैकेट इक्वल टू वन, यानी उसको इकाई मान लिया जाए तो one upon M N plus बड़े ब्रैकेट को क्लोज करके ऐसे उसको शो कर सकते हैं। तो नर्न्स्ट समीकरण को जब हम प्रदर्शित करते हैं तो याद रखने का एक हमारे पास तरीका रहता है कि यदि पॉजिटिव साइन है सामने, यदि पॉजिटिव साइन है और ऊपर क्या होगा ऑक्सीडाइज स्टेट और नीचे होगा रिड्यूस्ड स्टेट। तो इसको याद रखने के लिए हम एक शब्द रखते हैं प्रिंस ऑफ रोम, यानी प्री प्रिंस यानी पॉजिटिव, ऑफ रोम यानी ऊपर ऑक्सीडाइज स्टेट और नीचे रिड्यूस्ड स्टेट। कई बार नर्न्स्ट समीकरण के क्वेश्चन बनाते समय आप लोग गलतियां करते हैं, तो इसलिए ये छोटा सा ट्रिक आप याद रखेंगे, प्रिंस ऑफ रोम यानी पॉजिटिव साइन यदि है समीकरण में तो ऊपर ऑक्सीडाइज स्टेट और नीचे reduced state. Oxidise stage, stage है यहाँ पर तो ऊपर रहेगा और रिड्यूस्ड है तो नीचे रहेगा यदि सामने पॉजिटिव साइन है। यदि निगेटिव साइन होगा तो ऊपर रिड्यूस्ड स्टेट होगा और नीचे ऑक्सीडाइज स्टेट होगा।